तो आज की इस उडिम हम आपके साथ बात करेंगे हमारे जो टायर पे एक कोडिंग रहती है आखिर उसका क्या मिनिंग रहता है आखिर किस तरह से आप उसको प्रोपर वे में डिकोड कर सकते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट जो लोग फस्ट टाइम मेरे चैनल से जूड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे जो टायर पे मार्किंग रहती है उसका क्या मिनिंग रहता है तो जो यहां पर हमारा टायर पे दोसुपैंटी इंडिकेट क्या करता है वह इंडिकेट करता है उस टायर के हमारी कितनी विड्थ है यहनि कितना टायर चोड़ा है तो एक और इंपोटेंट पोईंट यहां पर होता है जो हमारे टायर के जितने भी डैमेंशन रहते हैं ओस पर मैनफेक्चर रिकॉमंड keh drone जो मेरा प्रेशर रहता है यानि किसी मेरे टायर का एक मेनफेक्चर का रिकॉमंड 285 के साथ हमारे उस टायर के सभी डैमेंशन करता है कि मेरे टायर का एस्पेक्ट रएशो कितना है यानि इसका जो टायर की मेरी साइड से ग्राउंड से उसके रिम तक यहीड तो यह 55% करता आ मेरे टायर की sectional height 235 उसकी जो width है उसका 55% मेरा उसकी टायर की sectional height है यानि अगर यहां बात करें 235 नमारा 139.25 mm के करीब उसकी फिर मेरी उसकी sectional height बनती है अब next बात करते है और हमारा indicate करता है मेरी टायर की construction को हमारी यहां पर टायर जर्नली दो टाइप कोता है एक होता है 22 प्लाइ तारा है तो यह इतारा हमारे को इ cries करता है कि जिस रीम पे मेरा यह टार चड़ेगा जिस यानि रिम पे मेरा यह टार असैम्बल होगा तो यह टार हमारा 17 इंच के एक कर रिम के लिए बना है अब नेश्ट जिजिट मेरा आ जाता है हो आते है 99 99 99 मेरे को यहाँ पर क्या करता है 99 मैं हमारे को इंडिकेट करता है कि जो मेरा टायर है उसका लोडिंग इंडेक्स कितना है यह कितने maximum लौड के लिए हमारा टायर डीजाइन हुआ है उसकी maximum loading के लोड केरिंग केशिटी हमारी कितनी है next digit हमारा जाता है वो है W 68 अब W मेरे predator इहाँ पे क्या SHOW करता है lot место हमारे को टायर पे स्पीड रेइटिंग योड्रüs टायर मैसीमं कितनी स्पीड के लिए डिजाइन है यह डल्र हमारे को ओंडीकइट करते क्या हमारा टायर 500 AD एक सुपचास किलोमेटर पर आवर की स्पीड के लिए डिजाइन है या धाइस हो तो यह डवल्यू हमारे को यहाँ पर यह इंडिकेट करता है तो ऐसे ही आप एक टायर की कोडिंग को डिकोड कर सकते हैं कि आखिर मेरे टायर पर जो कोडिंग रहती है उसका क्या मेनिंग रह यह तक्यू